पूरा परिवार डाइनिंग टेबल पर बैट कर खाना खा रहा था कि अचानक कमरा जोर-जोर से हिलने लगता है ये देख पिता उन्हें आवाज न करने के लिए कहते है तभी पिता खिर्की की ओर भागता है और देखते हैं कि बड़ी संख्या में पिशाच उनकी ओर आ रहे है तभी वो अपनी पत्नी से चिला कर चैंबर को खोलने को कहता है और महला टेबल को वहाँ से हटाती है कालीन उठाती है और गुप दर्वाजा खोलती है मा लिसा को अंदर जाने के लिए कहती है लेकिन लिसा बहुत डर जाती है और दूसरी तरफ पिता अपना हत्यार उठा लेता है तब मार उती है और लिसा से कहती है कि वो शोड ना मचाए चाहे वो कुछ भी देखे जिसके बाद उपर मा की चीक आती है तभी असामाने रूप से सरनाटा हो जाता है अचानक दर्वाजा खुलता है और लिसा को पिसाच देख लेते हैं लिसा डर से चिला पड़ती है शहर के दूसरी ओर पिसाचों ने पुरी तरह से कबजा कर लिया है लेकिन एक तांत्रिक अपनी जादूई शक्ती से उन्हें एक-एक करके मार देता है